आज का हमारा टॉपिक है what is mindfulness and how mindfulness can help you to have an emotional intelligence. अगर आपको अपने लाइफ में emotional intelligence चाहिए तो mindfulness आपको कैसे हेल्प कर सकता है। बट यहाँ पे दो दो word, emotional intelligence and mindfulness. Oh my god, क्या है ये? But you don't worry, because आज मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे 5 तरीके जिससे आप बन सकते हो इमोशनली इंटेलिजेंस। लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन, आपको पता कैसे चलेगा कि आप इमोशनली इंटेलिजेंस हो कि नहीं? अगर आपको ये नहीं पता कि emotional intelligence क्या है तो आप क्यों कोशिश करोगे इमोशनली इंटेलिजेंट बनने का? Now what is mindfulness and how we can use mindfulness to become emotional intelligence, बात करते हैं। चलिए दोस्तों, mindfulness एक बहुत बड़ा समुंदर है। हम कोशिश करेंगे ये बड़े mindfulness के समुंदर से ऐसे 5 मोती निकाले और आपको वो 5 मोती मैं दे पाऊं ताकि आप बन पाओ एक इमोशनली इंटेलिजेंट पर्सन। सो पहले हम जाएं और उन मोती को कलेक्ट करें। मैं ये बोलना चाहता हूं, ये mindfulness है क्या चीज? What is mindfulness? Mindfulness is all about state of being. आप जो हो, आपको जो दिख रहा है, आपको जो सुनाई दे रही है, आपको जो फील हो रहा है, आपके लिए वही लाइफ है, आपके लिए वही जीवन है, ना उससे पहले ना उसके बाद। mindfulness इसी को कहते हैं। Let's start with the first strategy, how mindfulness will impact your emotional intelligence. लेकिन जाने से पहले अगर मजा आ रहा है ना सेशन में, तो नीचे अभी सब्सक्राइब कर दो अगर चैनल में नए हो, और वो बेल आइकन को टंग बजा देना ताकि आपको रेगुलरली इतने मजे वाले वीडियोस मिलते रहे। ठीक है, let's go ahead. Be fully aware of your behaviour. Absolutely right. सुबह से रात तक आप कैसे बिहेव करते हो, इवन राइट now also मैं ये वीडियो बना रहा हूं, I am also showing my behaviour, right? अभी आप मुझे सुन रहे हो, अच्छे से सुनो। After that you go to everyone, और जब आप उनसे बात करो, फुल्ली अवेयर होके बात करो कि हाँ मैं उनसे अच्छे से बात कर रहा हूं, वो मुझे अच्छे से आंसर दे रहे हैं। अब आप बोलोगे सर मैं तो डेली अच्छे से ही बात करता हूं। डेली बात करते हो, लेकिन जब बात करते हो तो आप फील करते हो कि मैं कुछ अच्छा कर रहा हूं। That is important. Be emotionally honest. हमारे लाइफ में ना सुबह से रात तक बहुत थॉट्स आते हैं, राइट? बहुत थॉट्स आते हैं, आप बिलीव नहीं करोगे 70% थॉट्स are negative. और उस 70% थॉट जो नेगेटिव है, उस 70% का 70% थॉट वो होता है जो हमें डेली फील होता है। मतलब समझ रहे हैं, मतलब डेली हम एक ही थॉट को लेके नेगेटिव सोचते हैं। अब समय आ गया है जब आप कोई भी थॉट को फील करो, अगर रोना आए तो रो, बी इमोशनली ऑनेस्ट। रोना आ रहा है बट रो नहीं रहे हो, नेवर do that, वो हो जाएगा emotional dishonesty. Don't forget to breathe. जी हाँ, सांस लेना मत भूलना। <laughs> अब आप ये बोलोगे सर मैं तो हमेशा सांस लेता हूँ, उसमें भूलने वाली क्या बात है। पता है ऐसे बहुत लोग हैं जो सांस लेते हैं लेकिन सांसों को फील नहीं करते। बैठ के थोड़ा सांस को देखिए, जो सांस चल रही है धीमी चल रही है कि नॉर्मल चल रही है, क्या बहुत जल्दी चल रही है। जब आप सांस लेते हो ना तो ऑक्सीजन लेते हो, ऑक्सीजन चले जाती है आपके ब्लड में, ब्लड जाती है आपके सारे बॉडीज में, जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होती है उस ब्लड में ऑक्सीजन होता है, वही ब्लड जाता है दिमाग के अंदर। अब दिमाग को चाहिए ऑक्सीजनेटेड ब्लड, राइट, और वो जाते भी है, लेकिन जब आप सांसें स्लो करते हो तो जो ब्लड ऊपर जाती है वो पर्याप्त मात्रा में उसमें ब्लड तो रहता है, ऑक्सीजन नहीं रहता। और जब ऑक्सीजन नहीं रहता उस ब्लड में तो धीरे धीरे करके आपको प्रॉब्लम्स होना स्टार्ट होता है, आपकी दिमागी बीमारियां होती है, एंजाइटी, डिप्रेशन, और धीरे धीरे करके आपको भी पता नहीं चलता आप बहुत सारे डिजीज से घिर जाते हो, दवाइयां लेते हो। और दवाई क्या करता है? दवाई आर्टिफिशियली आपके दिमाग को कंट्रोल में लाता है। Maintain a schedule, every day का एक स्केड्यूल रखिए कि आपको सुबह क्या करना है, आपको दोपहर में क्या करना है, आपको शाम में क्या करना है, आपको रात में क्या करना है। Think about it, what is mindfulness? हर चीज के लिए फुल्ली अवेयर रहना। अभी मुझे पता है कि अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, मुझे पता है कि वीडियो बनाने के बाद मेरा क्या काम है, कल मैं इस समय क्या करूंगा। When you know about your day, when you know about your schedule, आपका जो दिमाग है वो आपके लाइफ में फोकस रहता है। और mindfulness की जो आखिरी मोती मैं आपको देना चाहता हूं वो ये है, ईट वेल, खाना अच्छा खाइए। I don't know आप वेजिटेरियन हो कि नॉन वेजिटेरियन हो, आपके पास दो ऑप्शंस है। Do you eat to live, जीने के लिए खाते हैं, और लिव टू ईट, खाने के लिए जीते हैं। ईट वेल का मतलब ये होता है कि इवन आप जो खा रहे हो उसमें अवेयर रहें। अगर आपको लगे कि ये खाने से मेरे बॉडी में प्रॉब्लम हो सकता है तो मैं उसको नहीं खाऊंगा। Be aware. दारू पीना खराब बात नहीं है, सिगरेट पीना खराब बात नहीं है। जब भी आप एक बियर का बोतल उठाएं या विस्की उठाएं या तकीला शॉट मारें या एक सिगरेट को स्टाइल से लें, बी अवेयर कि आप क्या कर रहे हो। सिगरेट पी रहे हैं, आस्क योरसेल्फ, अच्छा है क्या ये मेरे लाइफ के लिए? अगर आंसर आ जाए कि अच्छा है, बहुत अच्छा है, तो पीजिए, पीजिए ना, आराम से पीजिए। सो दोस्तों, mindfulness आपको अवेयर करती है आपके बारे में, और आप जो देख रहे हो, सुन रहे हो और फील कर रहे हो उसके ऊपर आपको अवेयर कर रही है, ताकि आप अपनी जिंदगी खुद लिख सको। और ऑफ कोर्स आप अपनी जिंदगी लिखोगे तो अच्छा ही लिखोगे, राइट? mindfulness के साथ साथ न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग, जी हाँ, न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग को भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। ये वाली वीडियो मैं बोल रहा हूँ, इसे अभी क्लिक कीजिए और देखिए कि न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग से भी क्या फायदा पहुंच सकता है।